अब आपके साथ सेर रहे हूं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस डार्क सटल्स को दूर करने के लिए बहुती इजी और होमेट रेमेटी है बहुती आसानी से भन जाती है और योज भी बहुती आसानी से हो जाता है इसमें कुई छंजड नहीं है बहुती आरामा और डेपिनेट करते हैं यह आलू है और इसमें विटामिन बी और सी पाई जाते हैं जो मारे स्कीन के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं और इसमें ब्लीचिंग प्रोपर्टेज भी होती हैं जो मारे टैनिंग दूर देते हैं दाग दबो को बिल्कुल दूर करते हैं तो हम इसको छील लेते ह छिल लेंगे सकर्ट जोष निए निकलाईगे इसका यूज भी बहुत Hai असान है बहुत-ी आराम से ап dönुट सकते हैं आप इसको इसको दो बर लगाना है आपको दिन में और बीच-बीच मिंट के लिए छोड़ देना उसकी मसाज करके यह मिसके पीस करके बिल्कुल चोटे-चोटे मिक्सी में डाल देते हैं अब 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 मिक्सी में डाल दिया है अब अब मिसको पीस लेते हैं इदेखिए यह मिक्सी में पीस लिया है अब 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 चलने में से चाना है इस बहुत ही असान है दोस्तों मेरे खुद के बहुत ज्यादा हो गए थे इसलिए मैं आपके साथ सेयर कर दो क्योंकि मेरे बिल्कुल ही ठीक हो गए आप दस दिन इसको कंटीनू कीजिए दस दिन में ही आपके फायदा होगा दस दिन में ही आपको इसको पूरा रस निकाल लेंगे अच्छा से आप दस दिन ही लगा के देखिए दस दिन में ही आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा इसका और हंडर्ड परसेंट आपको यह रिजल्ट मिलेगा इसका यह देखिए अब हम फेस को बिल्कुल साप कर लेंगे फेस पे कुछ भी नहीं बचना चाहिए डर्ड वागर कुछ नहीं होना चाहिए अच्छे से पोच लेंगे पुरा अच्छे से पोच लेंगे पुरा आपको पूरा मेकप साप कर लेना है कुछ भी नहीं बच्टा चाहिए इसको लगाएंगे नहीं इसलिए मैंने लिप कलर बचा है परागी मैंने पूरा अच्छे से साप कर लिया है अब इसको कोटन बोल की मदद से भी लगा सकते हैं और नहीं तो आप डारेक्ट हाथ से भी लगा सकते हैं कोटन बोल को पाणी में गिल अगर के उसको नचोड़ के रख लें तब इसको लगाएं और मैं हाथ से लगा रहे हैं इसको इसको सेम टाइम बढ़ा के ही लगाना है ज्यादा टाइम इसको रखना नहीं है रखने सी खराब हो जाता है फ्रेस बनाईए और फ्रेस ही लगाना इसको आप ऐसे पूरे फिस पे आप ऐसे लगा सकते हैं इसको पूरे फिस पे अच्छे से लगाना है और हलके आतों से मसाज़ी भी कर सकते हैं आखों पे ऐसे करके यह इस तरह से आपको पूरे फिस पे लगाना है और पसाज करने हैं आखों पे हाथों के बोस पे भी आप इसको लगा सकते हैं अगर आपका गर्दन पे टैन हो रखा है बलैक हो रखे तो आप उस पे भी आप इसको लगा सकते हैं अच्छे से लगा लगा लीजिए और बीस्मिंट के लिए आप इसको छोड़ दीजिएगा बीस्मिंट बार इसको शिम्पल प्लेन वाटर से दोलेना है और अब मॉस्चराजर कुछ लगा लगा लीजिए अगर आप रस नहीं बनाना चाहते तो आप इसके स्क्रे इसके भी 5 मिन्ट आप इसको मसाल दे सकते हो और फिर भी 5 मिन्ट बाद इसको दो लेजिएगा यह काफी आसान है और लगता है कि यह फाइदा ने करेगी इसका मैजिकल इफेक्ट होगा बहुत ही अच्छा मैजिकल इफेक्ट देगा ही आप इसको कर सकते हैं यह जो ब्लेक हो जाते हैं अच्छे कंदि लगते तो यह अच्छे नहीं लगते हैं तो आप प्लीज इसको अपलाई कीजिएगा और प्लीज आप लगा के देखिएगा आपको 100% इसका रजल्ट मिलेगा बहुत ही फायदा होगा आपको इससे और आपके ढाख सकल सो एकदम जैसे गायब हो जाएंगे छुबंतर में तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक किजिएगा सब्सक्राइब किजिएगा और कुछ कमेंट है कुछ पूछना है तो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं आप थैंक यू सो बच